हेलो श्रेंट वेलकम तुमाई यूटूब चनल एकेम्टी कोर्स आज में क्लास नायंद का चेप्टर थी कोडिनेट जिमेटरी का एक्ससाइज 3.1 का क्वेशन नमब टू बताने जा रहा हूं इस्टृ स्टीट का मतला सुम्मेजे इस्टृ यो गली रास्ता पतला सा वो स्ट्रीट होता है जो की एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं कहां पास intersect करते हैं city के इदम center में ठीक these two routes are along north-south direction and east-west direction देखिए जो दोनों route हैं कैसे हैं north-south north-south के एक में हैं अदुसरा है west-east के direction में और दोनों intersect कहा कर रहे हैं जो mean center है city का यहां पास intersect कर रहे हैं north-south east-west ठीक उसके बाद समझे all other street of the city बाकी जितने भी street यानि गली है सहर के run यानि parallel to these roads are two hour and are 200 meter apart बात को समझे और बाकी भी जितने road है यानि गली यह main road है highway है और बाकी के जितने भी गलिया है वो parallel जा रहे हैं इन दोनों के north-south में पांच street पहला जा रहे है और east-west में पांच street पहला जा रहे है कितने meter तक? 200 meter तक आपको इस चीज का एक नोट बूक पर ड्रो करना है मोडल इसका है जिसे मैंने बता दिया कि यहां से यहां तक 200 meter है और यहां से यहां तक 200 meter है meaning there are many cross street here model आप द्धेखेंगे कि हर गली एक यहां पास यहां पास यहां पास बहुत जगां इंकर रहे है अब particular cross street is made by two street ठीक cut कैसे करती है दो street मिलने से cut करती है वही चीज है एक किदर साइट से जाएगी नोर्थ साउट से और दूसरा इस्ट वेस्ट से तभी तो कट करेगी सिंपल सी बात है चलिए इच क्रोस स्ट्रीट इस रेफ़र्ड इन दे फोलविंग मैनर दिया एस चलिए उसको नहीं बताना है if the second street running in north-south direction and fifth in east-west direction meet some crossing then we will call a cross street 25 बात को समझे अगर कोई street यानी दूसरी नमबर का street देखे दूसरी नमबर का street यह है दूसरी नमबर का second street of the running north-south माली जी north-south में का second number का street ठीक कहाँ pass meet कर रहा है and fifth fifth number काउन सा है east-west का यानी यह यानी simple सी बात है यह fifth है और यह second है यहाँ pass ठीक तो इस origin को हम क्या बोल रहे है two five इस origin को two five two five का मतलब समझे यह एक x-axis होता है यह एक y-axis होता है तो सबसे पहले x-axis का लिया जाता है तो x-axis पर two है उसके बाद y-axis पर ध्यान दिया जाता है y-axis five है ठीक उसके बाद using the convention find अब क्या बोल रहे है दो ठीक क्वेशन है उसी को find करना है how many cross street can be referred to as four and three ठीक पताए कि four four यानि simple सी बात पहले x-axis पर four का हाँ पास मिलेगा या यह वाला x-axis होगा four और three y-axis पर यह वाला यानि यहाँ पास यानि इसको हम क्या लिख सकते हैं four, three यहाँ पास कितने cross street होगा तो simple सी देख रहे हैं हम एक है यानि आप बता सकते हैं इसमें one होगा इसका जो answer होगा how many cross street can be referred to as तो आप one लिख लिजे पहले का answer one लिख लिजे ठीक उसके बाद दूसरे का भी देखें how many cross street can be referred to as three, four तो three excesses पर यह वाला line है four यह यहाँ पास कट कर रहा है इसको आप three, four लिख सकते हैं कितने जगा कट के three, four एक जगा है यानि इसका भी answer second number का भी only one लिख नहीं होगा बस आपको ऐसे ही करना है दोनों का answer one हुआ question पहाड़ यह से है इस पर आपको ध्यान नहीं देना है ठीक, thank you अगर हमारा वीडियो अच्छे लगे तो हमारा चनल AKMT Quartz को subscribe कीजे एक like कीजे जहिन, जय भारत